Hello friends, welcome back to channel. आज हम बात करेंगे टोटली आपके जितने भी डाउट्स क्वेरीज आ रहे हैं regarding Axis Bank PBRM program. ये बिल्कुल न्यू कोर्स है एंड जो भी क्वेरीज डाउट्स आ रहे हैं रिगार्डिंग कोर्स स्ट्रक्चर, फी, आपके स्टाइपेंड, लोन की ईएमआई, पोस्टिंग, फी रिफंड होगी या नहीं होगी, बात करें हम टोटली डिटेल में इसके बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, इंस्टाग्राम पर ज्वाइन कीजिए किसी भी डाउट्स को मुझसे पूछने के लिए इंस्टाग्राम की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, ये वन ईयर की कोर्स है जिसमें स्टार्टिंग के सिक्स पॉइंट फाइव मंथ आपकी रेजिडेंशियल क्लासरूम ट्रेनिंग होती है कैंपस में। वो कैंपस आपको है N I I T university in Neemrana, जो कि आपको सिचुएटेड है दिल्ली एंड जयपुर के हाईवे पर। ठीक है फ्रेंड, ध्यान रहे फ्रेंड कि टोटली आपको क्लासरूम ट्रेनिंग है, रेजिडेंशियल ट्रेनिंग है। यहाँ पर आपके खाने, रहने, पीने सब कुछ आपके पैसे फी में आपके इंक्लूड रहते हैं। एंड यहाँ पर आपको कोई भी स्टाइपेंड इंक्लूड नहीं, आपको स्टाइपेंड यहाँ पर नहीं मिलेगा, कहीं भी यहाँ पर स्टाइपेंड मेंशन नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह भी है फ्रेंड कि अभी कोरोना चल रहा है तो इसके कारण से आपकी क्लासेज ऑनलाइन भी स्टार्ट हो सकती है, बट अगर कोरोना खत्म हो जाएगा तो आपकी classes offline residential classroom training में ही होगी, जहां पर आपको स्टाइपेंड नहीं मिलेगा। ऐसा कहीं मेंशन नहीं है कि आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है, right. After 6.5 month of your classroom training friend, आपकी थ्री मंथ की पेड इंटर्नशिप होती है। ये इंटर्नशिप फ्रेंड आपको एक्सिस बैंक के ब्रांच में होगी। एंड अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या ये एक्सिस बैंक का जो ब्रांच है वो आपके होम टाउन, आपके होम स्टेट में रहेगी। तो फ्रेंड यहाँ पर कहीं क्लियर नहीं है, जहाँ पर एक्सिस बैंक की रिक्वायरमेंट होगी आपको वो वहीं पर इंटर्नशिप कराएंगे। ठीक है, और लेकिन mostly friend internship and on job training पर वो आपके होम टाउन और होम स्टेट ही देते हैं ऐसे मोस्टली, बट यहाँ पर कहीं मेंशन नहीं है कि आपका होम टाउन और होम स्टेट मिलेगा, बट आपको mostly home town home state देते हैं इंटर्नशिप पर खास करके। ठीक है फ्रेंड, क्योंकि यहाँ पर आपको स्टाइपेंड मिलती है twelve thousand rupees per month, आपको फुल सैलरी नहीं मिल रही है, आपको कम सैलरी मिल रही है, कम पैसे मिल रहे हैं, तो आपको वो आपके होम स्टेट और होम टाउन ही देते हैं। यहाँ पर स्टाइपेंड मिल रही है आपको twelve thousand rupees per month in three month of internship in Axis Bank PBRM program, right. After three month of paid internship friend आपकी फिर होती है 2.5 मंथ की on job training in Axis Bank branch. And जरूरी नहीं कि ये ब्रांच जो है आपके होम टाउन और होम स्टेट में ही मिले, कहीं भी मिल सकता है जहां पर उनकी रिक्वायरमेंट हो। यहाँ पर आपको फुल सैलरी मिलती है फ्रेंड 2.5 मंथ की ऑन जॉब ट्रेनिंग पर फ्रेंड आपकी फुल सैलरी मिलती है। एंड आपकी सैलरी की जो सीटीसी है फ्रेंड वो है फाइव लैक्स रुपीज़ पर एनम। तो ये न्यू कोर्स है, अभी इसकी ऑफिशियल सैलरी डिस्क्लोज नहीं हुई है। तो जो पुरानी सैलरी की स्ट्रक्चर है friend on this post relationship manager, हमने वीडियो बना रख रखी हुई है, आप उसको चेक कर सकते हैं लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कितना आपको अप्रॉक्स सैलरी मिलेगा हमने बता कर रखा हुआ है, बट वो एग्जैक्ट सैलरी नहीं है, इतना ध्यान रखें क्योंकि टोटली न्यू कोर्स है। सो फ्रेंड यहाँ पर आपको फुल सैलरी मिलती है 2.5 मंथ की आपको ऑन जॉब ट्रेनिंग पर। आप जब ये वन ईयर के कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं फ्रेंड, देन आपकी पोस्टिंग होती है एक्सिस बैंक में on the grade of deputy manager and आपकी पोस्ट रहती है प्रायोरिटी बैंकिंग रिलेशनशिप मैनेजर, जहां पर आपका जॉब जो है वो ऑपरेशन एंड सेल्स दोनों होगा। एंड आपकी सैलरी की सीटीसी है five lakhs rupees per annum CTC. हम बात करेंगे फ्रेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट डाउट्स की, वो है एलिजिबिलिटी की, कौन कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। तो अगर आप ग्रेजुएट है फ्रेंड किसी भी स्ट्रीम से with fifty percent marks in tenth, twelfth and graduation आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी उम्र होनी चाहिए ट्वेंटी टू थर्टी ईयर्स के बीच में। ठीक है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है फ्रेंड जीरो टू थ्री ईयर्स तक की, जीरो से लेकर के थ्री इयर्स के बीच आपका एक्सपीरियंस है तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रहे, यहाँ इंपॉर्टेंट डाउट ये आता है कि यहाँ पर जो जिनके पास एक्सपीरियंस है एंड जो ट्वेंटी टू थर्टी ईयर के बीच में है वही अप्लाई कर सकते हैं। बहुत लोगों ने ऐसा क्वेरी किया है मुझसे क्या एक्सपीरियंस होना जरूरी है, तो फ्रेंड एक्सपीरियंस होना जरूरी नहीं है। जो फ्रेशर हैं ट्वेंटी टू थर्टी ईयर के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं, और जिनके पास एक्सपीरियंस है अप टू थ्री ईयर की वो भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये मतलब है, राइट। अब हम बात करेंगे फ्रेंड सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ पर फ्रेंड आपकी एक ऑनलाइन एप्टीट्यूड टेस्ट होती है, देन आपकी एक इंटरव्यू होती है। तो फ्रेंड हमने axis PBRM के सैंपल क्वेश्चन बनाकर रखे हुए हैं, जो क्वेश्चंस आपको आते हैं, जिस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, एंड आपको इंटरव्यू के सैंपल क्वेश्चन बनाकर रखे हुए हैं विथ आंसर, कैसे आपको आंसर देना होता है इंटरव्यू में। दोनों के लिंक है फ्रेंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं axis PBRM के लिए तो आप उसे चेक कर सकते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, एग्जाम एंड इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए। बात करेंगे आप फिर आपकी कोर्स की टोटल फी कितनी है, राइट। तो फ्रेंड कोर्स की टोटल फी है two point two five lakhs rupees and plus taxes. इस पर आपको एटीन परसेंट जीएसटी लगते हैं। तो टोटल कोर्स की फी आपको friend around two lakh sixty five thousand rupees हो जाएगी। एंड इसके लिए आपके कोर्स की फी के लिए आपको लोन फैसिलिटी अवेलेबल है इजीली। एक्सिस बैंक की तरफ से एजुकेशन लोन अवेलेबल है थर्टीन परसेंट इंटरेस्ट रेट पर, राइट। और चाहे तो आप इसे सेल्फ फंडिंग भी कर सकते हैं। बात करेंगे फ्रेंड, अगर आप लोन ले लेते हैं देन आपको कब ये लोन की ईएमआई पे करनी होती है, तो आप जब फ्रेंड वन ईयर की ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे, आप एक्सिस बैंक ज्वाइन कर लेंगे, आप जब जॉब करके छः महीना कंप्लीट कर लेंगे, सिक्स मंथ कंप्लीट कर लेंगे, देन आपकी लोन की ईएमआई शुरू होती है। बट हाँ, जो आपकी लोन की इंटरेस्ट रेट है वो आपको स्टार्टिंग के फर्स्ट मंथ से शुरू हो जाते हैं। मतलब कि आप जब कोर्स ज्वाइन किए, आपका जब बैंक लोन फाइनेंस कर दिया, यूनिवर्सिटी को लोन दे दिया, तो आपके फर्स्ट मंथ से ही लोन की इंटरेस्ट रेट कटनी शुरू हो जाती है। बट आपकी लोन की ईएमआई जो होगी वो आपको जॉब करने के छः महीने बाद ही शुरू होती है, ठीक है। एंड बात करें फिर लोन के टेन ईयर की, तो अगर आपकी लोन की टेन ईयर फोर ईयर्स की होती है तो आपकी लोन की E M I around seven thousand rupees per month कटेगी। और वहीं पर अगर आपकी लोन की टेन ईयर फाइव ईयर्स की होती है तो अराउंड सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपकी पर मंथ ईएमआई कटेगी आपके सैलरी में से, राइट। अब बात करेंगे फ्रेंड कि क्या कोर्स की फी रिफंड होने के कोई चांसेस हैं, तो फ्रेंड ये जो कोर्स है ये आपको इस कोर्स में टू टर्म्स होते हैं, ठीक है। पहली जो इंस्टॉलमेंट होती है लोन की वो आपको आधे लोन की इंस्टॉलमेंट फर्स्ट टर्म में दी जाती है एंड आधे लोन की इंस्टॉलमेंट सेकेंड टर्म में दी जाती है, ठीक है फ्रेंड। तो बात को ध्यान से समझना फ्रेंड कि आपने कोर्स की सिलेक्शन प्रोसीजर कंप्लीट कर ली, आप सेलेक्ट हो गए, आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ स्टार्टिंग में सीट बुकिंग करने के लिए पे करना होता है टेन थाउजेंड रुपीज़ खुद से। बाकी के पैसे को आपने लोन ले लिया या फिर बाकी के पैसों को आप सेल्फ फंडिंग कर दिए, राइट। तो कोर्स स्टार्ट होने से पहले अगर आपका डिसीजन चेंज हो गया, आप कोर्स ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो आप उसमें क्विट कर सकते हैं, आपके पैसे रिफंड हो जाएंगे। बट जो टेन थाउजेंड रुपीज़ है, आपने जो सीट बुकिंग किया है, जो एडमिशन फी है टेन थाउजेंड रुपीज़, वो आपको वापस नहीं मिलेंगे, बाकी के पैसे आपको वापस मिल जाएंगे, ठीक है, इतना ध्यान रखें। अगर आपने फ्रेंड कोर्स ज्वाइन कर लिया, आप फर्स्ट टर्म में हैं, आप जैसे ही कोर्स ज्वाइन करते हैं वेरी फर्स्ट डे ही फर्स्ट टर्म की जो लोन की फ़ी होती है वो यूनिवर्सिटी को चला जाता है। एंड कोर्स ज्वाइन करने के दो दिन, चार दिन, दो महीने बाद आप सोचते हैं कि अब मुझे ये कोर्स नहीं करना है, मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ, आप कोर्स को क्विट करना चाहते हैं। अब हम बात करेंगे फ्रेंड कैटेगरी वाइज कि अगर आप वो कैंडिडेट हैं जो कि पूरे कोर्स की फ़ी, पूरे कोर्स की फ़ी एक बार में ही पे कर दी है, सेल्फ फंडिंग किए हैं, राइट, तो फ्रेंड आपने कोर्स ज्वाइन कर लिया, फर्स्ट टर्म में है, तो अगर आप क्विट करना चाहते हैं बीच में तो आपकी जो सेकेंड टर्म की कोर्स की फ़ी है, क्योंकि आप सेकेंड टर्म में इंटर नहीं किए हैं, तो आपको उस कोर्स की फ़ी आपको वापस कर दी जाएगी, ठीक है, क्योंकि आप फर्स्ट टर्म में ही है तो आपको सेकेंड टर्म के पैसे आपको वापस कर दिए जाएंगे। अगर फ्रेंड, हालांकि फ्रेंड फर्स्ट टर्म की फ़ी आपको फर्स्ट टर्म पे करना होता है, सेकंड टर्म की फ़ी आपको सेकंड टर्म पे करना होता है, सेल्फ फंडिंग की बात कर रहा हूँ मैं, बट कोई कैंडिडेट अगर ऐसा है जो कि एक ही बार सारा फी पे कर दिया है, ये उस कैटेगरी की बात कर लिया मैं, ठीक है। अगर कोई कैंडिडेट है फ्रेंड जो कि सेल्फ फंडिंग किया है, फर्स्ट टर्म की फ़ी को पे किया है, सेकंड टर्म की फ़ी को भी पे नहीं किया है, और फर्स्ट टर्म करते करते उसका मन में यह आया कि वो कोर्स छोड़ना चाहता है, तो फ्रेंड उसको पैसे नहीं मिलने वाले हैं एंड आपके पैसे चले गए, जो आपको फर्स्ट टर्म की फ़ी थी आपको वापस नहीं मिलने वाले हैं एंड सेकंड टर्म की फ़ी आपने पे नहीं किया है, तो उसी कोई टेंशन आपको लेना नहीं है, ठीक है। बात करें फ्रेंड कि अगर आप लोन कैंडिडेट हैं, आपने लोन लिया है एंड आपने कोर्स के फर्स्ट टर्म को ज्वाइन कर लिया, फर्स्ट टर्म कर रहे हैं, फर्स्ट टर्म में कोर्स को छोड़ना चाहते हैं, तो जो भी फ्रेंड कोर्स की फ़ी है फर्स्ट टर्म की, वो पैसे आपको कहीं से अरेंज करने होंगे, उस पैसे को आप रिटर्न कीजिए, आप कोर्स को छोड़ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आपने लोन लिया, आपके पास पैसे नहीं थे, तो आपको पैसे अरेंज करने होंगे, फर्स्ट टर्म की फ़ी को आप उसे पे कीजिए और आप कोर्स को छोड़ सकते हैं, ठीक है। बात करें फ्रेंड सेकेंड टर्म की, जो भी कैंडिडेट सेकेंड टर्म में चले गए, लोन लिया है या सेल्फ फंडिंग किया है, जो भी कैंडिडेट सेकेंड टर्म में चले गए, आप अब कोर्स छोड़ना चाहते हैं तो आपको एक रुपये नहीं मिलने वाला है, इतना आप ध्यान रखें, ठीक है फ्रेंड। सो कोर्स ज्वाइन करने से पहले, कोर्स स्टार्ट होने से पहले आप एक भी दिन कोर्स ज्वाइन कर लिए आपके पैसे नहीं मिलेंगे। कोर्स स्टार्ट होने से पहले, कोर्स स्टार्ट होने के एक दिन पहले आप डिनाई कर सकते हैं, आप क्विट कर सकते हैं कि आप इंटरेस्ट नहीं है। तो जो भी आपने सेल्फ फंडिंग किया है, टेन थाउजेंड आपकी एडमिशन फी कट करके आपको पैसे वापस मिल जाएंगे। अगर आपने लोन लिया है तो आपके टेन थाउजेंड रुपीज़ आपको नहीं मिलेंगे, आपकी लोन खत्म हो जाएगी, ठीक है। बट ज्वाइन करने के बाद फर्स्ट टर्म ज्वाइन कर लिए, देन आपको फर्स्ट टर्म के पैसे पे करने होंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपने सेकेंड टर्म में इंटर कर गए तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला, इतना आप बात ध्यान रखें। अब हम बात करेंगे फ्रेंड कि आपने अच्छे से कोर्स कंप्लीट कर लिया है, आप कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं एंड आपकी जॉब लग चुकी है डेप्यूटी मैनेजर के ग्रेड में एक्सिस बैंक में, तो ये पोस्टिंग आपकी कहाँ होगी? क्या पोस्टिंग आपके लोग आपके चॉइस पर होगी? आप आप लोकेशन चूज करेंगे तो आप लोकेशन फ्रेंड चूज नहीं करते हैं, टोटली ये एक्सिस बैंक के हाथ में सब कुछ होता है, वो जहाँ चाहता है आपको वहाँ पोस्टिंग देगा, जहाँ एक्सिस बैंक को ज़रूरत होगा कैंडिडेट्स की, आपको एम्प्लॉय की, वो वहीं सेंड करेगा। ज़रूरी नहीं कि आपके टाउन में और आपके स्टेट में जॉब मिले आपको एक्सिस बैंक में, राइट। एंड सिर्फ ये एक्सिस बैंक की कहानी नहीं है, ICICI PO, HDFC Future banker, सबकी बैंक सेक्टर की कहानी यही है। आपको आपके स्टेट में, आपके सिटी में जॉब नहीं मिलता है, ये ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, आपको ऑल ओवर इंडिया कहीं भी पोस्टिंग मिल सकता है जहां पर भी आपके बैंक को रिक्वायरमेंट होगी। आप ये साइन करते हैं कोर्स ज्वाइन करने से पहले ही, यही आपकी टर्म्स एंड कंडीशन होती है। तो फिर ज्वाइन करने से पहले ये डाउट, ये क्वेरीज हैं, अगर क्लियर हो चुके हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं ज्वाइन करने के लिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। बट हाँ, अभी इसकी रिक्रूटमेंट बंद है, अभी इसकी फर्स्ट बैच की ज्वाइनिंग चल रही है, रिक्रूटमेंट चल रही है। सेकेंड बैच की मैंने बात कर रखी है, आपको नवंबर और दिसंबर में आपको इसकी सेकेंड बैच की रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो जाएगी। नवंबर लास्ट से या फिर मिड से या फिर दिसंबर आपको स्टार्टिंग से ही इसकी सेकेंड बैच की रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो जाएगी। मतलब कि नवंबर दिसंबर में आपको इसको रिक्रूटमेंट देखने को मिल जाएगी। मैंने बात किया है एनआईआईटी से, उन्होंने साफ साफ बताया है नवंबर और दिसंबर में इसकी सेकेंड बैच की रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो जाएगी। जब भी रिक्रूटमेंट शुरू होगी मैं वीडियो बना दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए अपडेट पाने के लिए। Thank you for watching. If you like this video please subscribe my channel for more videos. Thank you for watching.